हेलो फ्रेंड, नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। दोस्तों, आज हम आप सभी लोगों को बताएंगे कि Bank of Baroda का आप पैसा कैसे निकालेंगे। तो आप आधार कार्ड से Bank of Baroda का पैसा कैसे निकालेंगे। तो Bank of Baroda का पैसा इस समय एपीएस से नहीं निकल पा रहा है, तो बहुत ही दिक्कतें आ रही हैं। तो मैं आज आप सभी लोगों को बताने वाला हूं कि Bank of Baroda का पैसा आप कैसे निकाल पाएंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। तो सबसे पहले हम जाएंगे अपना स्पाइस मनी ओपन करेंगे। तो स्पाइस मनी जैसे ही हम ओपन करेंगे तो यहाँ पे मैं अपना आईडी पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर लूँगा। तो ये आपको स्पाइस मनी का डैशबोर्ड देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारी सर्विसें देखने को मिलेंगी, जैसे prepaid recharge, APS withdrawal, APS mini statement, APS deposit, ढेर सारी यहाँ पे आपको सर्विसें देखने को मिलेंगी। तो सबसे पहले मैं जाता हूँ एपीएस विड्रॉल पे। मैं एपीएस विड्रॉल पे क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे जब मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आधार बेस्ड ऑथेंटिकेशन ये मांग रहा है। तो ये रेगुलर मांगता है, दिन में एक बार, प्रतिदिन एक बार करनी होगी। ये नियमा नियामक दिशा निर्देशों के अनुसार आपको अपनी पहचान की पुष्टि प्रतिदिन एक बार करनी होगी। तो ये एक सिक्योरिटी है, तो इसको हम कट कर देते हैं या फिर आप अपना फिंगर लगा के कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको bank सेलेक्ट bank, तो यहाँ पे bank का नाम सेलेक्ट करेंगे, bank of Baroda plus Vijaya bank plus Dena bank. और यहाँ पे आपको ग्राहक का आधार नंबर डालना है और यहाँ पे आपको ग्राहक का मोबाइल नंबर दे देना है। जैसे ही आप कोई मोबाइल नंबर दे देते हैं और यहाँ पे आपको मिनिमम सौ रुपये और मैक्सिमम दस हज़ार रुपये आप आधार कार्ड से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे आपको रकम भरनी है, जितना भी अमाउंट आपका ग्राहक का निकालना है। तो यहाँ पे आपको एस्पेक्ट पे क्लिक करके आप स्कैन कैप फिंगर पे क्लिक करेंगे। जब स्कैन फिंगर पे क्लिक करते हैं तो आपको सस्पेक्टेड फ्रॉड या मैक्सिमम लिमिटेड कुछ करके एरर आएगा, तो वो आपको एरर देखने को मिलेगा। तो यहाँ से पैसे नहीं निकल पा रहे हैं। अगर आपको भी सस्पेक्टेड फ्रॉड या trying to more than three time करके या कोई भी एरर आ रहा है, तो अगर आपका पैसा नहीं निकल रहा है तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, एक बार आप बैक जाइए। ठीक है, बैक जाने के बाद आप यहाँ पे क्विक लिंक में देख पा रहे होंगे भीम आधार पे। तो भीम आधार पे, भीम आधार पे पे आपको क्लिक करना होगा। भीम आधार पे पे आप क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे भी आप आधार कार्ड से सिंपल तरीके से उसी तरीके से पैसे निकाल पाएंगे। तो यहाँ पे आपको bank का सिलेक्शन करना होगा और कस्टमर का आधार नंबर डालना होगा, फिर कस्टमर का मोबाइल नंबर और इंटर अमाउंट, जितना भी आप अमाउंट डालोगे निकालना है वो आपको यहाँ पे अमाउंट दर्ज करना होगा। अमाउंट दर्ज करने के बाद आपको यहाँ पे I expect पे क्लिक करके और आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे बता दूँ, अगर आप एक हज़ार रुपये निकालते हैं तो तीन रुपये कुछ पैसे आपके वॉलेट से कटेंगे। तो जो मान लिया आप दस हज़ार निकालते हैं तो सत्ताईस रुपये, सॉरी उनतीस रुपये के आसपास कुछ कटता है। तीन रुपये कुछ पैसे के हिसाब से आपका एक हज़ार पे ये चार्जेस लगता है। तो यहाँ से आप बहुत ही आसान तरीके से आप पैसे निकाल सकते हैं। दोस्तों मैं भीम आधार पे के ही माध्यम से केवल Bank Of Baroda का ही पैसा निकाल रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर इससे भी आपका पैसा नहीं निकल रहा है, भीम आधार पे से भी अगर आपका पैसा नहीं निकल रहा है, तो दोस्तों आपको एक नई डिवाइस लेना है। न्यू डिवाइस परचेज़ करके आप एपीएस से ही पैसे निकालें, ठीक है। और आपको एक हज़ार दस, एक हज़ार बीस या दो हज़ार बीस करके आपको पैसे नहीं निकालने हैं, अन्यथा आपकी डिवाइस ब्लॉक कर दी जाएगी। दोस्तों Bank Of Baroda आपकी आईडी को ब्लॉक नहीं करता है, बल्कि वो आपके डिवाइस को ही ब्लॉक कर देता है। अगर आप नई डिवाइस ला करके आप एपीएस के माध्यम से कैश विड्रॉल करते हैं तो Bank Of Baroda का बहुत ही आसानी तरीके से कैश विड्रॉल हो जाएगा, अगर आप न्यू डिवाइस परचेज़ करते हैं तभी। अन्यथा अगर आपकी डिवाइस ब्लॉक कर दी गई है तो आप Bank Of Baroda का पैसा कभी नहीं निकाल पाएंगे। तो वीडियो से आपको थोड़ी भी बहुत मदद मिली तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर कोई भी कन्फ्यूजन है, अगर कोई भी दिक्कत है तो प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। Thank you for watching my video. बने रहिए हमारे साथ।